नमस्कार, आप देख रहे हैं next9news nation और मैं हूं आपके साथ नेहा। छत्तीसगढ़ के जशपुर में दशहरे के दिन दर्दनाक हादसा हुआ। यहां एक तेज रफ्तार कार ने दुर्गा प्रतिमा विसर्जन करने जा रहे लोगों को बेरहमी से कुचल दिया। इस घटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई, वह करीब 20 लोग घायल हैं। लोगों को कुचलने के बाद ड्राइवर ने कुछ दूर तक कार भगाई, लेकिन बाद में वो पकड़ा गया और फिर लोगों ने उसके साथ मारपीट की और कार को फूंक दिया। इस मामले में पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। एक का नाम बबलू विश्वकर्मा है और दूसरे का नाम शिशुपाल शाह है। इस घटना के बाद अब राज्य में सियासत तेज होती नजर आ गई है। राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह ने कहा कि अगर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल यूपी के लखीमपुर खीरी जा सकते हैं तो उन्हें जशपुर जाकर भी लोगों का हाल लेना चाहिए। जशपुर हादसे की तुलना बीजेपी लखीमपुर से करने में जुट गई है। बीजेपी IT cell के प्रमुख अमित मालवीय ने ट्वीट किया है, छत्तीसगढ़ के जशपुर में एक तेज रफ्तार गाड़ी हिंदुओं के धार्मिक जुलूस के ऊपर से चढ़ गई। हिंदुओं पर सांप्रदायिक प्रोफाइलिंग और हमले का ये दूसरा ऐसा उदाहरण है, जबकि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल गांधी भाई बहनों को यूपी में राजनीतिक आधार ढूंढने के लिए मदद करने में व्यस्त है। हादसे के बाद विपक्ष ने अब राज्य के गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू को इस्तीफा मांगा है। बीजेपी दिल्ली से लेकर रायपुर तक इस मामले को जोर शोर से उठा रही है, लेकिन कांग्रेस के पास भी जवाब और तर्क दोनों तैयार नहीं है। छत्तीसगढ़ कांग्रेस के प्रवक्ता आरपी सिंह ने आरोप लगाया कि दोनों आरोपी बीजेपी के कार्यकर्ता हैं। लोगों को रौंदने वाले आरोपी नशे के काले कारोबार से जुटे थे। वहीं कार से कुचलने के बाद जिस 21 साल के युवक की मौत हुई, उसके परिजनों को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने 50 लाख रुपए देने का ऐलान किया है। बताया जा रहा है कि दोपहर बाद करीब 1:30 बजे पत्थल गांव में दुर्गा प्रतिमा विसर्जन के लिए जुलूस निकाला गया था। जुलूस जब कस्बे के इंदिरा चौक के करीब था, तब मध्य प्रदेश नंबर की एक जायलो कार तेज रफ्तार से वहां पहुंची और जुलूस को रौंदते हुए निकल गई। इस घटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई। घटना की सूचना मिलने के बाद घटनास्थल के लिए पुलिस दल रवाना किया गया और घायलों को अस्पताल पहुंचाया गया। घटना में गंभीर रूप से घायल दो लोगों को बेहतर इलाज के लिए रायगढ़ भेजा गया है। ऐसी और खबरों के लिए बने रहिए next9news nation के साथ। धन्यवाद।